अभिनेता Irfan Khan आज हमारे बीच नहीं रहे। बहुत ही दुखद समाचार, लेकिन मैं आपको उनके व्यक्तित्व के कुछ दूसरे पक्ष से आपको रूबरू कराना चाहूँगा। Irfan Khan एक cricketer थे, एक उभरते हुए cricketer थे। बैटिंग भी करते थे, बॉलिंग भी करते थे। उनका जयपुर में रहते थे, जयपुर की टीम में भी उनका चयन हुआ था। उनका कहना है कि उनको बैटिंग करने में बहुत मज़ा आता था। ये एक इंटरव्यू उन्होंने टेलीग्राफ अखबार में दिया था, उसके आधार पर हम आपको ये विवरण दे रहे हैं। और उनके जो कप्तान थे वो उनको इनकी बॉलिंग बहुत पसंद थी। वो उनका कहना है कि मेरा एक गतिरोध रहता था कप्तान के साथ, मैं बल्लेबाजी में हुनर दिखाना चाहता था। खैर, एक सिलेक्शन ट्रायल हुआ, Irfan Khan चुन लिए गए। सी के नायडू ट्रॉफी, जो कि BCCI का एक tournament है जिसमें अंडर 23 के खिलाड़ी भाग लेते हैं। किसी ज़माने में अंडर 25 के खिलाड़ी इसमें भाग लेते थे, फिर इसकी जो उम्र थी वो घटाकर 23 वर्ष कर दी गई। और ये एक ऐसा पड़ाव होता है कि इसके बाद जो है सीधे रणजी ट्रॉफी के मुकाबले होते हैं। तो इस तरह से एक अच्छा अवसर था उनके लिए। लेकिन Irfan Khan ने उस इंटरव्यू में बताया है कि उनके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो जा सकते, क्योंकि उनको अजमेर बुलाया गया था और उनको 600 रुपयों की सख्त ज़रूरत थी, लेकिन वो 600 रुपये उनके पास नहीं थे, जिसकी वजह से वो वहाँ नहीं जा पाए। और उसके बाद एक्टिंग में थोड़ा बहुत शौक़ था इनका, और एक्टिंग में इनका एनएसडी में, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में चयन हुआ। वहाँ 300 रुपयों की ज़रूरत थी, तो वहाँ इनकी बहन ने जैसे तैसे जुगाड़ किया 300 रुपयों का। और एनएसडी में एडमिशन लेने का मतलब था cricket का शौक़ बिल्कुल हाशिए पर चले जाना। और उसके बाद फिर वो cricket, प्रतिस्पर्धी cricket से बिल्कुल दूर हो गए। और इस तरह से एक अच्छे cricketer के तौर पर उभरते हुए खिलाड़ी का जो उनका सपना था वो ख़त्म हो गया और लाइन बदल गई उनकी। इसीलिए जब कहते हैं कि कोई खिलाड़ी को जब बेशक वो खिलाड़ी हो, एक्टर बनने के बाद भी उसका शौक़ जो है कहीं ना कहीं छटपटाता रहता है, कुछ करना चाहता है कि खेल जीवन से वो किसी तरीके से जुड़े। उनका सपना साकार किया तिग्मांशु धूलिया की एक फिल्म पान सिंह तोमर ने। पान सिंह तोमर में जिस तरह से, जिस लहजे में उन्होंने एक्टिंग की, ऐसा लगा कि ऐसा लगा ही नहीं कि वो एक 3000 मीटर स्टिपल चेस के चैंपियन रह चुके, जो 7 बार के चैंपियन रहे थे पान सिंह तोमर, उनकी भूमिका को उन्होंने पर्दे पर साकार किया था। बहुत ही बेहतरीन तरीके से ट्रैक पर दौड़ते हुए ऐसा लगा ही नहीं कि एक फिल्म एक्टर दौड़ रहा है, ऐसा लगा कि कोई वास्तव में प्रोफेशनल एथलीट दौड़ रहा है। और कई उसमें मार्मिक दृश्य थे जो मैं समझता हूँ Irfan Khan ही कर सकते हैं। उनको देखकर लगता ही नहीं था कि वो एक्टिंग कर रहे हैं, ऐसा लगता था कि खिलाड़ी की ज़िंदगी बिल्कुल सामने चल रही है।
और ख़ासकर जब वो नौकरी के लिए जब पेशकश करते हैं, इसमें एक सीन है और वो आ, उनके वो दिखाते हैं कि उनको ये पुरस्कार इतने सन में मिला, उन्नीस सौ अट्ठावन के एशियाई खेल जो कि टोक्यो में आयोजित किए गए थे उसमें उन्होंने भाग लिया और तमाम जो अपने ट्रॉफियाँ और जो अपने आर्मी लेवल के जो उनके फर्स्ट प्राइजेस थे, ट्रॉफियाँ थीं, वो सब उन्होंने दिखाई। लेकिन आ, उनको बहुत ही निराशा हाथ लगी और जो उनके जो मार्मिक दृश्य थे चेहरे के, वो देखने लायक थे। बहुत ही उन्होंने सजीव चित्रण करके दिखाया था इस फिल्म में और अपनी खिलाड़ी भावना को सही तरीके से आत्मसात किया था रुपहले पर्दे पर। हम यही दुआ करेंगे ईश्वर से कि भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। नमस्कार।